नमस्कार। विपक्ष ने जो रास्ता तय किया है दिल्ली आने का, वो वाया पटना है। पटना से होकर दिल्ली आने का रास्ता चुना है विपक्षी पार्टियों ने। क्या यह संभव होगा कि जिस तरह से 1977 में पटना से चल करके और विपक्षी पार्टियों का जो काफिला था वो दिल्ली पहुंचा और दिल्ली की सत्ता उसको मिल गई थी, क्या इस बार भी वैसा हो सकता है? विपक्ष का जो पटना का सम्मेलन था वो लगभग परफेक्ट था, उसमें कोई कमी नहीं रही। जिस जितने लोगों को बुलाया गया वो तमाम नेता आए और उनसे जिस तरह की बात करने की उम्मीद की जा रही थी उन्होंने उस तरह की बात की। विवाद थोड़ा बहुत जो अरविंद केजरीवाल ने पैदा करना चाहा उसका भी ज़्यादा असर नहीं हुआ और सब ईमानदार रहे, कैंडिड रहे। राहुल गांधी ने भी पूरी ईमानदारी से कहा कि कुछ पार्टियों के बीच में डिफरेंसेज हैं लेकिन उनको दूर कर लिया जाएगा। तो ये एक तरह से बहुत अच्छी शुरुआत हुई है। अच्छी शुरुआत के माना जाता है कि अच्छी शुरुआत होने का मतलब है कि आधा काम हो गया। अब ये कितना काम हुआ और इस काम के आगे का रास्ता कैसा होगा, आगे बढ़ने का तरीका क्या होगा, किस तरह का गठबंधन बनेगा, उसका नाम क्या होगा, कौन नेता होगा, ये 12 जुलाई को जो शिमला में बैठक होगी उसमें उसमें ये बातें तय होंगी। लेकिन पटना से बैठक, पटना से पहली शुरुआत करने का जो एक प्रतीकात्मक महत्व है, आज उस पर हम बात करेंगे कि पटना का क्या प्रतीकात्मक महत्व है और क्यों पटना को चुना विपक्षी पार्टियों ने अपने पहले सम्मेलन के लिए, पहली मीटिंग के लिए। ये कोई अनायास हुआ फैसला नहीं था कि अचानक नीतीश कुमार ने पहल की और सारी विपक्षी पार्टियां इस बात पर सहमत हो गई कि पटना में मिलते हैं। ये अनायास नहीं था। कोई भी दूसरी जगह होती, कोई भी दूसरा नेता होता और अगर किसी कोई भी किसी दूसरी जगह पर इस बैठक की प्लानिंग हुई होती पहली बैठक के, तो तय मानिए कि वो बैठक सफल नहीं हो पाती। आप याद करें कि किस तरह से ममता बनर्जी ने इसकी पहल की थी कि हम संघीय मोर्चा बनाएंगे, एक फेडरल फ्रंट बनाने की पहल किस तरह से के चंद्रशेखर राव ने की थी। इसी साल मार्च में किस तरह से अरविंद केजरीवाल ने आठ मुख्यमंत्रियों को चिट्ठी लिखी थी और दिल्ली में उनकी बैठक बुलाने की कोशिश की थी। एक मुख्यमंत्री नहीं आया, कहीं से उनको सकारात्मक प्रतिक्रिया नहीं मिली, सबने कोई ना कोई बहाना बना दिया। बाद में उन्होंने झेपते हुए ये कहा कि मार्च में बजट सत्र चल रहा था सभी राज्यों में विधानसभाओं का, इसलिए मुख्यमंत्री नहीं जुटे। उन्होंने ये भी कहा कि ये कोई राजनीतिक पहल नहीं थी बल्कि शासकीय पहल थी, कुछ शासन से संबंधित मुद्दों पर बात करनी थी। मतलब शासन से संबंधित मुद्दों पर बात करने के लिए भी दिल्ली में विपक्षी पार्टियों के मुख्यमंत्री नहीं जुटे थे। तो अरविंद केजरीवाल, ममता बनर्जी, के चंद्रशेखर राव कितने दिनों से जो प्रयास कर रहे थे और वो प्रयास सफल नहीं हो सका था। लेकिन नीतीश कुमार ने प्रयास शुरू किया, वो आए और वो अप्रैल में मिल के गए यहाँ कांग्रेस पार्टी के नेताओं से और उसके बाद एक बैठक हो गई जून में और जिसमें तमाम विपक्षी पार्टियां जमा हो गई। कांग्रेस की तरफ से मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी दोनों पहुंच गए। ये बहुत बड़ी बात थी, इसलिए ये अनायास नहीं था, न नीतीश की पहल अनायास थी और न पटना का चयन अनायास था। एक प्लानिंग के तहत, एक मैसेजिंग के तहत, एक, एक, एक संदेश देने के नजरिए से पटना को चुना गया था।
और उसको दो या तीन उसके जो महत्व हैं, अभी प्रतीकात्मक महत्व हैं, अभी उनको उनके उन, उनके आधार पर पक्के तौर पर यह नहीं कहा जा सकता है कि विपक्ष अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा, लेकिन जो प्रतीकात्मक महत्व है पटना का वो बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला तो एक हिस्टोरिकल जो ऐतिहासिक महत्व है जो पटना का वो है कि वहाँ 1977 में जयप्रकाश नारायण ने 1974-75 में आंदोलन का बिगुल फूंका था और उस आंदोलन की की लौ पूरे देश में फैल गई थी और उससे इंदिरा गांधी की को सत्ता से बाहर करने में कामयाबी मिली थी विपक्षी पार्टी को, पार्टियों को। आज़ादी के बाद ये पहली बार हुआ था जब कांग्रेस केंद्र की सत्ता से बाहर हुई थी और उसकी शुरुआत बिहार से हुई थी। जितने नेता पटना में जुटे थे उन तमाम नेताओं ने इस बात का जिक्र किया, उन सबने इस बात को कहा, सबने अलग अलग तरीके से ये बात कही कि कि पटना का क्या महत्व है और जेपी ने किस तरह से इस बात को यहाँ से आंदोलन की शुरुआत की थी। तो ये एक एक प्रतीकात्मक महत्व है पटना की बैठक का। हिस्टोरिकल जो उसका रेफरेंस है वो देने के काम आएगा कि जेपी ने यहाँ से एक आंदोलन शुरू किया था और उसी जमीन से एक बार फिर केंद्र की सत्ता को बदलने के लिए हम एक, एक मुहिम, एक अभियान शुरू कर रहे हैं। हालांकि ये एक आयरनी है, एक विडंबना है कि उस समय कांग्रेस पार्टी को सत्ता से हटाने के लिए आंदोलन हुआ था और जिन पार्टियों ने उस आंदोलन में हिस्सा लिया था, जो तमाम लोग उस आंदोलन से निकले हुए जो नेता हैं, जिन्होंने कांग्रेस के खिलाफ आंदोलन किया था और कांग्रेस के खिलाफ सौगंध ली थी जेपी की, आज वो सब लोग कांग्रेस के साथ खड़े थे और बीजेपी की सत्ता को हटाने के लिए एक मुहिम की का आगाज कर रहे थे। तो ये एक विडंबना है, लेकिन ये एक हिस्टोरिकल महत्व है। पटना का एक बड़ा राजनीतिक महत्व भी है और वो राजनीतिक महत्व इस नाते है कि पिछले 30-35 साल की पॉलिटिक्स में बिहार जो है वो सामाजिक समीकरण, जो सोशल इंजीनियरिंग जिसको बोलते हैं, उस सोशल इंजीनियरिंग का की प्रयोग भूमि रही है। उससे ज्यादा प्रयोग, उतने सफल प्रयोग और कहीं नहीं हुए। वहीं पर मंडल की राजनीति के बाद जो राजनीति पूरे देश में, जिसने पूरे देश की राजनीति को बदला, उस मंडल की भूमि है पटना। वहां वो राजनीति बहुत सफल हुई, बाकी किसी भी दूसरे राज्य के मुकाबले ज्यादा सफल हुई। दूसरा राजनीतिक महत्व उसका यह है कि भारतीय जनता पार्टी कभी भी बिहार में अकेले अपने दम पर या हिंदुत्व के अपने एजेंडे के दम पर सफल नहीं हो सकी है, कामयाब नहीं हो सकी है। और जब ये बात कहा जाए तो उसके, उसकी काट में, उसके जवाब में कई लोग ये बताते हैं कि 2014 में बीजेपी अपने दम पर चुनाव जीती थी, उस समय जेडीयू उसके साथ नहीं थी, लेकिन वो बीजेपी का अपने दम पर या अपने एजेंडे पर जीतना नहीं था। वो एक किस्म के मुगालते में थे। उस समय नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे वो, और उसे ठीक पहले वाली विधानसभा में उनको 116 सीटें मिली थी। 140 सीट लड़के वो 116 सीट जीते थे और अकेले दम पर बहुमत के करीब थे वो।
तो उनको एक लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि वो सबसे बड़े नेता हैं और अपने दम पर वो कुछ भी कर सकते हैं। तो बीजेपी से अलग होने के बाद उन्होंने किसी से तालमेल नहीं किया, वो अकेले दम पर लोकसभा का चुनाव लड़ने चले गए थे। वो छोटी कम्युनिस्ट पार्टियों के साथ उनका तालमेल था, लेकिन उसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं था। उस समय आरजेडी, राष्ट्रीय जनता दल जो लालू प्रसाद की पार्टी है, वो अलग लड़ रही थी कांग्रेस पार्टी के साथ, नीतीश कुमार की पार्टी अलग लड़ रही थी और बीजेपी अपना अलग लड़ रही थी, उसने रामविलास पासवान और उपेंद्र कुशवाहा के साथ तालमेल किया हुआ था। तो उस उस वजह से जो सामाजिक न्याय की पार्टियाँ थी, जो मंडल की पार्टियाँ थी, जो पिछड़ी जाति के मसीहा के तौर पर जिन लोगों ने कोई दो ढाई दशक तक राजनीति की थी, ढाई दशक तक, वो दोनों लोग अलग अलग लड़ रहे थे, लालू प्रसाद और नीतीश कुमार, और उसका फ़ायदा बीजेपी को मिला था। और देखिए कैसे वो फ़ायदा एक साल के बाद ज़ीरो हो गया था। एक साल के बाद जब 2015 का विधानसभा चुनाव हुआ तो नीतीश और लालू दोनों मिल गए और और बीजेपी अपने तमाम गठबंधन सहयोगियों के साथ बुरी तरह चुनाव हारी। और यही कारण था कि 2019 के चुनाव में बीजेपी ने अपना सेक्रीफाइस करके, अपनी जीती हुई सीटें छोड़ करके वापस नीतीश कुमार के साथ तालमेल किया और 23 सीट जीती 30 सीटों पर लड़के 23 लोकसभा सीट जीतने वाली बीजेपी सिर्फ़ 17 सीट पर लड़ी। उसने अपनी जीती हुई छह सीटें छोड़ी और टोटल लड़ी हुई सीटों में से उसने तेरह सीटें छोड़ी थी। तब जाकर के जेडीयू के साथ तालमेल हुआ और फिर उन लोगों ने एक बड़ी जीत हासिल की 2019 के चुनाव में। बहुत बड़ी जीत हासिल की। तो वो वो इसका मतलब है कि बीजेपी को हमेशा बिहार में राजनीति करने के लिए सामाजिक न्याय की किसी पार्टी की ज़रूरत होती है, एक सोशल इंजीनियरिंग की ज़रूरत होती है, मंडल से जुड़ी किसी पार्टी की ज़रूरत होती है। और वो पार्टी रही है नीतीश कुमार की पार्टी, समता पार्टी थी पहले, फिर बाद में जनता दल यू. और ये भी एक हिस्टोरिकल फैक्ट है कि भारतीय जनसंघ के जमाने में भी जब एक बार सत्ता मिली थी दक्षिणपंथी पार्टियों को तो वो कर्पूरी ठाकुर की सरकार में ही शामिल होने का मौका मिला था, तभी उनको सत्ता का सुख मिला था। और उसके बाद सत्ता हर बार नीतीश कुमार की मदद से मिली है। तो ये एक बिहार का राजनीतिक महत्व है, खास महत्व है राजनीतिक, एक ऐतिहासिक महत्व है जेपी के आंदोलन की वजह से। एक राजनीतिक महत्व यह है कि वहाँ बीजेपी अपने हिंदुत्व के एजेंडे को लागू नहीं कर पाती है इंडिपेंडेंटली, लाख चाहने के बावजूद। उसको सामाजिक न्याय की ताकतों की ज़रूरत होती है, वो उनका मोहताज होती है। तो और मंडल की जातियों के लिए एक मज़बूत आधार वहाँ बना हुआ है, जिस पर आगे की राजनीति होनी है। और पहले दिन नीतीश कुमार ने यह बात कांग्रेस को समझाई थी कि जातीय जनगणना करानी है, जो कि बिहार में हो रही थी, जिस पर हाईकोर्ट ने रोक लगाया हुआ है। तो वो जातीय जनगणना करानी है और जातियों को उनकी आबादी, उनकी संख्या के अनुपात में आरक्षण देना है। सामाजिक न्याय का ये जो एफर्मेटिव एक्शन है, आरक्षण का रास्ता है, उसको और मज़बूत करना है। और राहुल गांधी को ये बात समझ में आई थी, उन्होंने कर्नाटक में भी इसका ज़िक्र किया था। तो ये एक राजनीतिक महत्व है कि सोशल इंजीनियरिंग वहाँ ऐसे होती है कि बीजेपी के लिए स्कोप घट जाता है, उसके मौके कम हो जाते हैं। और जो तीसरा महत्व है ये पटना का, बिहार का, वो नीतीश कुमार स्वयं है। नीतीश कुमार, आप ध्यान से देखें, जो 15-16 पार्टियाँ पटना की बैठक में शामिल हुई थी, उनमें शायद ही कोई पार्टी है, 12-13 पार्टियाँ तो कम से कम ऐसी हैं जिनके बड़े नेताओं, जिनके शीर्ष नेताओं के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियों की जांच चल रही है, उनके ऊपर मुकदमे हुए हैं, सजा याफ्ता हैं, जेल काट आए हैं या अभी जांच के घेरे में हैं, उनके ऊपर तलवार लटकी हुई है। और ये कट्टर ईमानदार पार्टी आम आदमी पार्टी के बारे में भी है, उसके भी उप, उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जेल में है, राष्ट्रीय जनता दल के लालू यादव सजा याफ्ता है। तो इस ये तमाम तृणमूल कांग्रेस के कई नेता जेल में बंद हैं, कई नेताओं के ऊपर तलवार लटक रही है, डीएमके के कितने ही नेता जेल में रहे हैं, एम के स्टालिन की बहन कनिमोझी संचार घोटाले में जेल में रही हैं और अभी भी वो मुकदमा लंबित है, भले ही निचली अदालत से क्लीन चिट मिल गई हो। सारी पार्टियां सारी पार्टियां ऐसी हैं जिनके नेताओं के ऊपर मुकदमे चल रहे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, लोग जेल काट आए हैं, जेल जाने का खतरा है, ये सारी पार्टियों के साथ है। नीतीश एकमात्र अपवाद है, गौरवशाली अपवाद है उस पूरे अपोजिशन के उस के उस उस कुनबे में। उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, निजी तौर पर उनके ऊपर भ्रष्टाचार का कोई दाग नहीं है, वो भ्रष्टाचार के आरोपों से मुक्त हैं। सत्रह साल मुख्यमंत्री रहने और उसके पहले कई बार केंद्र में मंत्री रहने के बावजूद उनके ऊपर भ्रष्टाचार का कोई दाग नहीं है। वो पिछड़ी जाति से आते हैं, उनकी एक बड़ी खासियत यह भी है, वे पढ़े लिखे और विनम्र नेता हैं और एक पिछड़ी जाति का पढ़ा लिखा होने के नाते वो एक चैलेंजर हो सकते हैं। उनके आसपास जो सामाजिक समीकरण का ताना बाना है वो बुना जा सकता है, ये उनका एक एडवांटेज है। और उनका एक तीसरा एडवांटेज ये है कि वो इकलौते नेता हैं तमाम विपक्षी नेताओं में जिनका कोई परिवारवाद का आरोप नहीं है। सारे नेता अपने बेटे भतीजों को आगे कर चुके हैं। जो नैरेटिव बीजेपी बनाती है, जो अमित शाह ने तमिलनाडु में जाकर के कहा था कि टू जी, थ्री जी और फोर जी उन्होंने कहा था। टू जी का मतलब उन्होंने कहा था कि दो जनरेशन से मारन परिवार सत्ता में है, थ्री जी का मतलब तीन जनरेशन से करुणानिधि परिवार सत्ता में है, फोर जी का मतलब चार जनरेशन से गांधी परिवार सत्ता में है। तो ये ये सारी विपक्षी पार्टियां या तो दो जनरेशन से चल रही हैं, तीन जनरेशन से, चार जनरेशन से, और उनका परिवार परिवारवाद और उन पर वंशवाद के आरोप हैं। नीतीश कुमार इससे भी मुक्त हैं, उनका कोई परिवारवाद नहीं है, उनका कोई भाई भतीजा बेटा पत्नी कोई राजनीति में नहीं है। तो उनकी ईमानदारी, ईमानदार छवि, भ्रष्टाचार के आरोपों से मुक्त होना, पिछड़ा होना, पढ़ा लिखा और विनम्र होना और परिवारवाद का उनके ऊपर उन कोई दाग नहीं होना, कोई आरोप नहीं होना, ये एक बड़ा एडवांटेज है, ये एक प्रतीकात्मक महत्व है वहां होने का। तो ये एक, एक, एक तरह से पटना का वो पटना के रैली का, पटना में विपक्षी पार्टियों के जुटने का ये प्रतीकात्मक महत्व। और इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि ये अनायास नहीं था कि पटना का चयन हुआ और नीतीश कुमार का चयन हुआ उस बैठक की सदारत करने के लिए। अब सवाल है कि इसके आगे क्या, इसके आगे का क्या रास्ता है, शिमला में क्या तय होगा? तो शिमला में नेता तय होगा और एक एजेंडा तय होगा, बाकी कोई चीज तय नहीं होनी है। बाकी सारी चीजें लगभग तय हैं और वो तय होंगी तो उसके लिए बैठक करने की जरूरत नहीं है। वो बारीकियां जिसको निटिग्रिटी बोलते हैं, वो राज्यों के नेता बैठ करके और जिस राज्य में जिस पार्टी की, की ताकत है उसके साथ बैठ करके कांग्रेस के नेता तय करेंगे। ये जो तमाम लोग कह रहे थे कि, कि, कि दिल मिले न मिले हाथ मिलाते रहिए, ये एक, एक शेर पढ़ के सब आदमी इसको इस, इसकी व्याख्या करना चाह रहा था कि ये सब नेता जो बैठे हैं इनके दिल नहीं मिले हुए, जबकि हकीकत ये है कि जो 15-16 नेता बैठे थे उसमें से 13 के दिल पहले से मिले हुए हैं। हर उन तेरह, बारह, तेरह पार्टियों का ऑलरेडी तालमेल हो चुका है, वो आपस में लड़ते रहे, आपस में मिल करके चुनाव लड़ते रहे बीजेपी के खिलाफ, और उनका, उनकी हिस्ट्री है साथ में गठबंधन करके लड़ने की। कांग्रेस डीएमके तमिलनाडु में मिलकर लड़ते हैं, कांग्रेस एनसीपी महाराष्ट्र में मिलकर लड़ते हैं, कांग्रेस समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में मिलकर लड़ते हैं, कांग्रेस और लेफ्ट पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा में मिलकर लड़ते हैं, कांग्रेस और जेएमएम जेएमएम मिलकर के झारखंड में चुनाव लड़ते हैं, कांग्रेस आरजेडी और जेडीयू मिलकर के बिहार में चुनाव लड़ते हैं। ये तमाम तालमेल इनका हुआ पड़ा है पहले से, इनके दिल मिले हुए हैं, इनका गठबंधन हुआ पड़ा है। उसमें कुछ नहीं सोचना है, सिर्फ दो पार्टियों के साथ विचार करना है कि किस तरह का गठबंधन होगा, कैसे होगा, ये टीएमसी के साथ किस तरह से तृणमूल के साथ होगा, नहीं होगा तो क्या एडजस्टमेंट होगी, उनकी क्या रणनीति होगी, और आम आदमी पार्टी का क्या करना है, ये तय होना है। कांग्रेस नहीं चाहती है आम आदमी पार्टी के साथ तालमेल करना। तो शिमला में ये सब चीजें कुछ तय नहीं होनी है, वो पहले से तय है। शिमला में एजेंडा तय होना है जो बीजेपी के हिंदुत्व, राष्ट्रवाद और मजबूत नेतृत्व का जो मुद्दा है उसके बरक्स गरीब, पिछड़ा, वंचित, दलित, जिसको पीडीए कहा जा रहा है, पिछड़ा, दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक, उसके इर्द गिर्द उसके जो, उसका जो मुद्दा है, जो आम आदमी का रोजमर्रा के जीवन से जुड़ी जो उनकी कठिनाइयां हैं, उसके इर्द गिर्द अपोजिशन को एक अपना नैरेटिव तय करना है और एक लीडर तय करना है जो संयोजक होगा, समन्वयक होगा, चेहरा नहीं होगा। ये चीजें शिमला में तय होनी है, बाकी सारी चीजें तय है। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।